gulab jamun एक ऐसी डिश है जिसे खाना किसे नहीं पसंद है, बच्चे हो या बड़े, सबको इसे खाना बहुत पसंद होता है। ये अपने आप में रस से भरा रसीला gulab jamun सबका मन मोह लेता है। तो चलिए इसे बनाने के लिए हम देख लेते हैं क्या क्या लगेगा। तो आज हम घर के ही सामानों से बनाएँगे, आपको बाज़ार जाने की ज़रूरत नहीं है। आपके घर में जो सामान हमेशा किचन में रहता है उसी सामान से हम बनाएँगे, एकदम परफेक्ट gulab jamun बनेगा। आपने कभी सोचा नहीं होगा। तो एकदम रस से भरा रसीला gulab jamun बहुत ही आसान तरीके से बनेगा। तो gulab jamun बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक बड़ी सी थाली। थाली के अंदर हम डालेंगे, यहाँ पर मैंने milk powder लिया हुआ है, तो डेढ़ cup milk powder मैंने लिया है। इसे थाली के अंदर डाल देते हैं। milk powder तो सबके घर में होता है, अगर नहीं है तो मार्केट में बहुत आसानी से किराना स्टोर पर मिल जाता है। तो इसके बाद हम डालेंगे तीन tbsp suji, एक टेबल स्पून मैंने और डाल दिया। टोटल चार टेबल स्पून मैंने सूजी लिया है। सूजी मैटर नहीं करता है कि मोटी वाली है या पतली वाली, जो भी है ले लीजिए। तो यहाँ पर मैंने दो टेबल स्पून भर के maida ले लिया है। maida तो सबके पास होता है। मैंने जो चम्मच यूज किया है, चम्मच जो सबके घर में खाना खाया जाता है वही चम्मच है ये। और यहाँ पर अब हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच baking soda, जो खाने वाला होता है, मीठा सोडा। इससे क्या होगा कि gulab jamun हमारे एकदम फूले फूले बनेंगे और ये जब चाशनी में जाएँगे तो बहुत अच्छे से गल जाएँगे। तो यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून घर का बना हुआ घी ले लेते हैं, इसके अंदर डाल देंगे। घी से सॉफ्टनेस आएगी। और मैंने यहाँ पर लिया है 1/4 cup दही। अब क्या करेंगे, हम इनको मिक्स कर लेंगे। सबसे पहले इसे हमें अच्छे से मिला लेना है। जब अच्छी तरीके से मिल जाएगा, दही जो है मैंने जो यूज किया है खट्टी वाली नहीं है, यहाँ पर खट्टी वाली दही नहीं यूज करना है। तो मैंने एक कप में आधा कप पानी लिया हुआ है और इससे मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आटा डो बनाकर तैयार करेंगे। चाहे तो आप इसे दूध से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम इसको 20 से 25 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे और जब 20 से 25 मिनट हो जाएगा तो इसको हम जो है हाथ से थोड़ा सा मल लेंगे और थोड़ा सा इसमें ऑयल लगा लेंगे अपने हाथों पर और इसकी छोटे-छोटे हम पेड़े बना लेंगे पहले।
तो देखिए, इसके अंदर तेल भी है, जो जो मैंने घी डाला था उसी से निकल रहा है। तो छोटे छोटे पेड़ा बनाना है, अगर आपको बड़े gulab jamun चाहिए तो बड़े भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। अब इसमें सोडा पड़ा हुआ है तो वो फूलता है और ये gulab jamun चाशनी में जाके बहुत बड़े बड़े हो जाते हैं। तो मैंने साइज़ में थोड़े से छोटे बनाएँगे और थोड़े से बड़े बनाएँगे। जैसे बड़े जो हैं बड़े खाएँगे, छोटे जो हैं छोटे खाएँगे। <laughs> तो यहाँ पर देखिए अब मैंने क्या किया, एक साथ में ही सारा gulab jamun बना के तैयार कर लिया है। सबसे पहले यही काम करना है, सभी को बनाकर तैयार कर लेंगे, उसके बाद इसको फ्राई करेंगे। सबसे पहले इसको बनाकर तैयार कर लीजिए सभी को, तब जाके इसको फ्राई कीजिएगा। तब फ्राई करने में ठीक लगता है, नहीं तो एक हाथ से बनाइए, एक हाथ से फ्राई करिए तो जल भी जाएँगे तेल में जाके। तो चलिए अब गैस की तरफ चलते हैं। तेल अच्छा गर्म हो गया है, बहुत ज़्यादा हाई हीट पे नहीं तेल गरम करना है। जैसे इसमें हल्के हल्के बबल्स उठ रहे हैं, इसी तरीके से तेल गरम करके जब तेल अच्छा गरम हो जाएगा तो हम एक एक करके सभी gulab jamun को तेल के अंदर डाल देंगे। ध्यान रहे जितना आए उतना ही डालना है, बहुत सारा डालेंगे तो अभी ये जब फ्राई होगा ना तो थोड़ा जगह लेगा। ये देखिए फूल कर बड़े हो गए हैं। जैसे मैंने तीन चार मिनट इसको फ्राई किया है तो जितने मैंने डाले थे लग रहा था तेल ज़्यादा है। जब ये फ्राई होकर थोड़ा साइज में फूलेंगे तो लगेगा तेल ही कम हो गया पैन में। तो इस बात का ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, थोड़े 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 <laughs> तेल में फ्राई कीजिएगा। और एक स्पून से इसे हम थोड़ा सा उलट पलट करेंगे। तुरंत इसमें स्पैचुला नहीं लगाना है, नहीं तो ये बहुत नाजुक है, टूट भी सकते हैं। तो देखिए एकदम लो टू फ्लेम में हमारा गैस का फ्लेम है और इसे हम अच्छे से क्रिस्प होने तक फ्राई करेंगे। हल्की गैस में जब आप इसको फ्राई करेंगे तो ये बहुत क्रंची होते हैं खाने में gulab jamun और अंदर से सॉफ्ट हो जाएँगे। कभी-कभी क्या होता है जब gulab jamun बनता है ना तो बीच में जो है चाशनी नहीं डूब पाती है, नहीं जा पाती है, क्योंकि gulab jamun जब अंदर से कच्चे रह जाते हैं तो बहुत ठोस हो जाते हैं, अंदर चाशनी नहीं जा पाती है। तो अब हम इनको निकाल लेंगे और अच्छी तरीके से देखिए मैंने फ्राई कर लिया है एकदम ब्राउन होने तक। तो जो है मैंने पूरा gulab jamun फ्राई कर लिया है। अब दूसरी साइड में हम क्या करेंगे, अब हम चाशनी बना लेते हैं। तो गैस पे मैंने एक पैन रखा है और पैन के अंदर हम चीनी डाल देते हैं। मीठा आप अपने पसंद के अनुसार डाल सकते हैं फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा मीठा खाते हैं तो बहुत ज़्यादा चीनी डालना पड़ेगा, जैसे इतने gulab jamun के लिए डेढ़ कप चीनी डालना पड़ेगा। तो मैंने एक कप चीनी लिया था, आधा कप मैंने पानी लिया है। पानी जो है बहुत ज़्यादा डालेंगे तो चाशनी जो है मीठी नहीं हो पाएगी और चीनी में से भी पानी निकलता है। तो यहाँ पर मैंने तीन चार इलायची ली है, इसे कूटेंगे नहीं, बस इसका मुंह खोलकर इसमें डाल देंगे। तो अब हम इसको क्या करेंगे, हल्के हल्के हाथों से इसको हम चलाते रहेंगे, नहीं तो चीनी पैन में चिपक जाएगी। जब तक ये चीनी घुल नहीं जाएगी पानी में, तब तक इसको चलाते रहना है। कभी कभी क्या होता है, जब चाशनी बनाइए चीनी डाल दीजिए और जब पकने लगता है तो अंदर बैठ जाती है पैन में और वो पत्थर बन जाती है, चाशनी भी नहीं अच्छी बनती है। तो यहाँ पर चीनी हमारी एकदम डिजॉल्व हो गई है, चाशनी हमारी बॉईल हो रही है। तो हमें इसे छः सात मिनट पकाना है, बहुत ज़्यादा मतलब गाढ़ा नहीं करना है। और देखिए बहुत अच्छे से ये बॉईल हो रही है। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं आपको, मैं बना रही हूँ milk powder और सूजी का gulab jamun. बहुत आसान तरीका है बनाने का। वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंड्स। अगर आपका मीठा खाने का मन करता है तो ये झटपट gulab jamun जो है बहुत अच्छे से बन के तैयार होती है और इसे बनाकर ट्राई कीजिएगा, बनाइएगा, खाइएगा। तो अब देख लेते हैं, चाशनी तो हमारी अच्छे से प्रॉपर बॉईल हो गई है लग रहा है मुझे। तो इसे अभी हम दो तीन मिनट और पका लेते हैं, जिससे कि अच्छी तरीके से पक जाए हमारी चाशनी। तो अब इसको हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे। दो तीन मिनट हो गया है और इसे हम उतार कर रख लेंगे साइड में। थोड़ा सा इसे ठंडा कर लेंगे, एकदम गरम गरम में हम नहीं डुबाएंगे gulab jamun को। तो यहाँ पर जो है मैंने चाशनी को ट्रांसफ़र कर लिया है एक कांच के बाउल में। अब हम इसमें एक एक करके सारे gulab jamun डाल देते हैं। चाशनी को एकदम गर्म न रखिए, मतलब gulab jamun चाशनी में एकदम गरम गरम न डालिए, gulab jamun ठंडी रहे और चाशनी थोड़ी गुनगुनी रहे तब डालिएगा, नहीं तो जो है ये फट भी सकते हैं जाके चाशनी में। तो एक एक करके हम सभी को पहले डाल देते हैं, फिर इसको हम थोड़ा सा चला देंगे, मतलब चाशनी सभी तरफ से लग जाए, इसमें चाशनी के अंदर gulab jamun डूब जाए। तो यहाँ पर अभी थोड़े से चार पांच बचे हुए थे, मुझे लगा जगह नहीं है, लेकिन जगह है अभी बाउल के अंदर। तो मैंने सभी gulab jamun को डाल दिए हैं और इनको थोड़ा सा प्यार दुलार कर देते हैं ताकि ये चाशनी में डूब जाए, मतलब हिला देते हैं। <laughs> अब इसे हम ढक कर दो से तीन घंटे के लिए डुबा कर छोड़ देंगे और दो तीन घंटे होने के बाद हम चेक करेंगे। तो दो से तीन घंटे हो गया है। अब देखिए हमारा gulab jamun फूल गया है, साइज़ में डबल हो गए हैं, बड़े बड़े हो गए हैं और ये देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं गोल गोल gulab jamun. तो फ्रेंड्स इसे ट्राई कीजिएगा, सभी सामान आपके घर में रहता है और बहुत आसान तरीका है बनाने का। तो हमारी स्वीट स्वीट gulab jamun बनके तैयार है फ्रेंड्स। देखने में बहुत सुंदर लग रहा है, इसे देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। आप बताइए आपके मुंह में पानी आया कि नहीं? तो चलो मैं इसको अब कट करके दिखाती हूँ आपको एक gulab jamun को। तो ये देखिए एकदम चाशनी में डूबी हुई रसीली gulab jamun हमारी बनके तैयार है फ्रेंड्स। अब ये खाने के लिए रेडी हो गई है। तो इसे मैं एक आपको कट करके दिखा देती हूँ। जो है देखते हैं अंदर तक चाशनी गई है कि नहीं। तो इसे हम एक चाकू से काट लेते हैं सबसे पहले। और ये देखिए अंदर तक चाशनी एकदम चली गई है, कहीं से कच्चा नहीं है, कच्चेपन नहीं है इसके अंदर। और चाशनी देखिए gulab jamun अच्छे से पी लिया है। तो है ना एकदम आसान बनाना बिना किसी झंझट के। और चलते हैं हम इसको सर्व कर लेते हैं फ्रेंड्स। अब आपके घर कोई मेहमान आए या कभी मीठा खाने का मन करे तो बनाइए और एक हफ्ते तक इसको फ्रिज में स्टोर कर दीजिए, बनाकर खाइए। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए।